अस्सलाम वालेकुम students, welcome to world of education। और आज आपको World Of Education की इस वीडियो के अंदर लैब नंबर 11 और लैब नंबर जो 12 है उसका क्विज़ करवाऊंगा। बहुत इजी क्विज़ था, मुश्किल नहीं था इंशाल्लाह। यही क्विज़ आपके पेपर में भी 110% चांस है कि आ सकता है। और प्रैक्टिकल के स्पेशली सुन लें, प्रैक्टिकल के जो स्टूडेंट्स हैं और दूसरे स्टूडेंट्स भी हैं, यानी जो cs201 के हैं, उनके अंदर भी ये तमाम तरह क्वेश्चन रिपीट होते हैं। तो पहला क्वेश्चन देखें, आज इसकी लास्ट डेट है तो मस्ट मेक श्योर कि आप इसको आज ही कंप्लीट कर लें। What is the correct prototype of overloading of delete operator? आपने करेक्ट जो प्रोटोटाइप है उसको ओवरलोड करना है, यानी इसको आपने जो है वो ये प्रोटोटाइप बतानी है कि हम कैसे जो है वो डिलीट ओवरलोड जो ऑपरेटर है उसकी प्रोटोटाइप को लिखते हैं। तो यहाँ पर देखिए, सबसे पहले वॉइड है, उसके आगे ऑपरेटर डिलीट है, उसके आगे वॉइड स्टेरिक PTR है। तो ये इसका करेक्ट सिंटैक्स है। आप इस सिंटैक्स को लेके आगे जो है वो फर्दर चलते हैं। तो इसका जो राइट ऑप्शन होगा, सबसे पहले वॉइड, फिर ऑपरेटर और डिलीट, यानी ऑपरेटर आप लगाते हैं, उसके बाद डिलीट जो कीवर्ड है उसको लिखते हैं, फिर वॉइड स्टेरिक PTR। तो ये हमारे पास करेक्ट जो है वो सिंटैक्स होगा। तो राइट ऑप्शन जो होगा यहाँ पे इसका सेकंड वाला होगा। मैं आपको एक दफ़ा इसका प्रूफ दिखाता हूँ। यहाँ पे देखें, void operator delete void asterisk PTR। और अगर आपने न्यू का जो कीवर्ड है उसको इस्तेमाल करना है तो यहाँ पे देखो आपको यहाँ पर स्टेरिक का वर्ड मिल रहा है, बाकी ऑपरेटर न्यू साइज टी और साइज, <clears throat> ये दोनों सिंटैक्स आपने याद कर लेने हैं। ये दोनों सिंटैक्स आपसे पेपर में और आपके क्विज में जो है वो पूछे जा सकते हैं। नेक्स्ट देखते हैं तो which of the following option not a source of the output stream। Source का मतलब क्या होता है जी? सोर्स का मतलब ये होता है कि ऐसी चीज़ें जो हमें आउटपुट स्क्रीन के ऊपर जो है वो दिखाई जा सकती हैं। तो देखिए फाइल भी हम देख सकते हैं और स्क्रीन भी देख सकते हैं। यहाँ पर जो इसका राइट ऑप्शन मुझे लग रहा है वो सिंपल वेरिएबल होगा या रीजन इन the memory होगा। इन दोनों में से इसका जो है होगा वो राइट ऑप्शन होगा। मुझे ये प्रूफ करने पर या मुझे ये सर्च करने पर नहीं मिला तो मैंने आपको बता दिया है। अगर किसी को कंफर्म है तो प्लीज़ कमेंट्स में बाकी स्टूडेंट्स के लिए मेंशन कर दें। अगर कंफर्म नहीं है तो ये सिंपल वेरिएबल ही लगा लें या रीजन इन मेमोरी लगा लें। तो उसमें से भी ज़्यादा प्रेफर जो है वो सिंपल वेरिएबल कर दें या ये रीजन इन मेमोरी कर दें, इंशाल्लाह आपका ऑप्शन ठीक हो जाएगा। ओके जी, नेक्स्ट देखें, how many objects are initialized in the statement of code। हमने कितने ऑब्जेक्ट्स को जो है वो इनिशियलाइज किया जी? डेट, my date और इंट। फिर डेट है, उसके आगे 9, ये अगर आगे हमने जो है वो दो डेट्स लगाई हुई हैं। तो हमने यहाँ पे 10 ऑब्जेक्ट्स को इनिशियलाइज किया हुआ है। इसका जो राइट ऑप्शन होगा ना ये 10 ऑब्जेक्ट्स होगा। ये देखें ये वाला, ठीक है। हमने ये ऑब्जेक्ट, ये आप यहाँ पे खुद बता रहे हैं माई डेट और 10, इसका मतलब है कि आपने 10 ऑब्जेक्ट्स को अपने लिए इनिशियलाइज कर लिया। तो यहाँ पर जो राइट ऑप्शन होगा वो 10 होगा। या आगे जाके ना आपका क्वेश्चन दोबारा रिपीट भी हुआ हुआ है, वो मैं आगे जाके आपको दोबारा से एक बार दिखाऊंगा, ठीक है। अब ये मुझे ऑप्शन आपके हैंडआउट्स पे मिला हुआ है, मैं आपको हैंडआउट से एक बार प्रूफ दिखा दूँ, उसके बाद बात करते हैं फिर आगे। ये देखिए यहाँ पे आपको बता रहा है कि ये सिंटैक्स है जो ऊपर पे MCQs में दिया गया था, ये वाला।
यहाँ पे क्या कह रहा है, actually all the 10 objects are created successfully in the above statement. तो यहाँ से आपको पता लग गया कि जो 10 जो ऑब्जेक्ट्स हैं वो हमारे पास जो वो क्रिएट हो सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ से 10 जो ऑब्जेक्ट होगा वो राइट ऑप्शन आपको नज़र आ गया। इसका जो राइट ऑप्शन होगा वो 10 ही होगा, ठीक हो गया। मैं इसको आपको दिखा दूँ तो मैंने बाय मिस्टेक 2 लगा दिया है, लेकिन इसका जो राइट ऑप्शन होगा, ये दो दफ़ा क्वेश्चन आपके पेपर में या आपके क्विज में आया हुआ है, तो राइट ऑप्शन इसका जो होगा ये 10 होगा, ये वाला आपने 10 लगाना है इसको, ठीक है जी। उसके आगे हम देखते हैं तो in the syntax of overload operator function given below, आपको जो ओवरलोड ऑपरेटर का सिंटैक्स है वो गिवन है। ये क्या सिंटैक्स है पहले इसको भी हम समझ लेते हैं, उसके बाद हम देखते हैं complex overload plus complex and. ये ना ओवरलोड का ऑपरेटर का सिंटैक्स है, ये आपने याद रखना है, ये आपसे पेपर में पूछा जा सकता है फाइनल टर्म में भी और आपसे एमसीक्यूज में भी, ये क्विज में भी। अब इसमें what is the operator, वो कह रहा है ये सिंटैक्स है टोटल। इस टोटल सिंटैक्स में ये जो ऑपरेटर का कीवर्ड आपको नजर आ रहा है ये क्या है जी, तो ये हमारे पास जो है ये आपने बताना है। तो ये जो है ये कीवर्ड है, ठीक है, मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया, ये जो ऑपरेटर है ये कीवर्ड है। तो यहाँ पर यही पूछा है कि what is the operator, तो ये ऑपरेटर क्या है, ये कीवर्ड है, not operand, not class, not object, ये हमारे पास कीवर्ड होगा। तो यहाँ पे कीवर्ड इसका राइट ऑप्शन कंसीडर किया जाएगा। ये देखें operator is keyword here, operator जो है वो कीवर्ड है। तो यही आपसे पूछा था प्रीवियस में कि what is operator, operator क्या है, तो ऑपरेटर जो है वो कीवर्ड आएगा यहाँ पे। नेक्स्ट देखें तो बड़ा आसान सा आउटपुट है एक हमारे पास। ओके, ये देखें, सबसे पहले आपने हेडर फाइल को इंक्लूड किया, मेन पार्ट में आप आए, आपने कहा cout please enter an integer value, आपने इंटीजर वैल्यू को जो है वो एंटर करना है, और सी इन में आपने कहा नंबर प्लस 4। अब यहाँ पे नंबर तो यूज़र एंटर करेगा ना, अब यूज़र जब नंबर एंटर करेगा तो उसका मतलब है यूज़र 10 भी कर सकता है, यूज़र 20 भी कर सकता है, यूज़र की मर्जी है। तो ये नंबर की जगह क्या होगा, यूज़र नंबर एंटर करेगा। अब देखिए यहाँ 4 नहीं हो सकता क्योंकि नंबर प्लस 4 है, नंबर में हमने 4 को ऐड करना है। 4 प्लस 1 भी नहीं हो सकता क्योंकि यूज़र क्या पता नंबर 1 ऐड करे या 4 ऐड करे, और वैसे भी इसमें प्लस 1 है, हालांकि क्वेश्चन में हमारे पास जो है वो प्लस 4 है। यहाँ पे देखें ये प्लस 4 और ये प्लस 1 है, तो ये ऑप्शन भी नहीं होगा, एरर भी नहीं आएगा। ऐड नंबर प्लस 4, यानी कि वो कह रहा है कि नंबर को ऐड करो और प्लस 4, तो ये इसका राइट ऑप्शन होगा कि आपने क्या करना है, आपने पहले नंबर को जो यूज़र एंटर करेगा उसको ऐड करना है, उसके बाद आपने उसमें 4 को जो है वो ऐड कर देना है। तो यहाँ पर ये ऑप्शन जो होगा वो राइट ऑप्शन होगा इस जो आउटपुट है या इस प्रोग्राम का, ठीक है। इजी सा प्रोग्राम है, मुश्किल नहीं है। उसके आगे देखिए, which option will be correct in order to free the space of memory allocation to a buffer. अगर हमने अपनी मेमोरी को बफर के अंदर फ्री करना है तो हम किस चीज़ का फंक्शन इस्तेमाल करते हैं, तो हम जो है वो फ्री का कीवर्ड इस्तेमाल करते हैं। बड़ा आसान सा है। अगर यहाँ पे जो है वो फ्री का वर्ड लिखा होगा ना कि अगर आप फ्री करना चाह रहे हैं तो आप फ्री का इस्तेमाल करेंगे, अगर आप डिलीट करना चाह रहे हैं मेमोरी को तो आप डिलीट इस्तेमाल करेंगे, अगर आप रिमूव करना चाह रहे हैं मेमोरी को तो आप रिमूव इस्तेमाल करेंगे। तो चूँकि यहाँ पे फ्री the space लिखा हुआ है तो this means कि हमने यहाँ पे फ्री बफर को इस्तेमाल करना है। ओके जी, उसके आगे देखें तो ये अच्छा, ये देखें मैंने आपको बताया था ना आपका क्वेश्चन रिपीट हुआ हुआ था, ये दोबारा क्वेश्चन आ गया, वो दोबारा पूछ रहा है। अब उसने आगे आपको डेट्स नहीं दी हुई। How many objects are initialized of for the class date, इस डेट क्लास के अंदर कितने ऑब्जेक्ट्स जो है वो इनिशियलाइज हुए हैं, हम पहले भी बात करके आ चुके हैं। तो यहाँ पर देखें डेट, माई डेट और 10, यानी कि यहाँ पे जो 10 ऑब्जेक्ट्स हैं उसको हमने इनिशियलाइज किया हुआ है। तो ये ऑप्शन मैंने ठीक लगाया था, यहाँ पे 10 जो होगा इसका राइट ऑप्शन होगा, ठीक है। तो मैंने यहाँ पे 10 ही इसका मार्क किया हुआ है और ये मैंने आपको ऑलरेडी प्रूफ दिखा दिया है ये वाला कि actually all the 10 objects are created, तमाम जो 10 ऑब्जेक्ट्स हैं वो क्रिएट होते हैं, तो 10 is the right option here. Next देखें जी, नेक्स्ट भी हमारे पास एक प्रोग्राम है जिसका आपने आउटपुट बताना है। What will be the output of the following code. सबसे पहले आप हेडर फाइल को इंक्लूड कर रहे हैं, उसके बाद आप आते हैं मेन पार्ट में और आप कहते हैं जी फ्लोट नंबर, फ्लोट नंबर क्या है 15.999, सी आउट करवाते हैं सेट पोजीशन 2 और आखिर में नंबर। अब इसका मेन जो सिंटैक्स है, जो मेन आउटपुट होगा ना, वो ये 15.999 ही होगा। कैसे है कि पहले आपने वैल्यू को सेट किया, वैल्यू कहाँ पे थी, यहाँ पे पड़ी हुई थी, यहाँ पे, और आपने कहा इस नंबर को जाके उठा लो। तो सिंपल आपने यहाँ पे कोई काम नहीं किया, कोई ऑपरेशन नहीं लगाया, कोई आपने नंबर को प्लस माइनस मल्टीप्लाई नहीं करवाया, तो यहाँ पे 15.999 जो होगा इसका राइट ऑप्शन कंसीडर किया जाएगा। ये मेरे पास इसका प्रूफ अवेलेबल नहीं है, मैं लेना भूल गया था, लेकिन मैंने इसको गूगल से वेरीफाई किया हुआ है, तो ये गूगल से 110% जो आपका क्वेश्चन है ये ठीक है, ठीक है। मेरे पास प्रूफ अवेलेबल नहीं है, लेकिन आपने इसको देख लेना है। ओके, नेक्स्ट ऑप्शन देखते हैं हम। तो complex C at complex C1 and complex C2, which statement is true for above code। आपने बताना है कौन सी स्टेटमेंट जो है वो ट्रू है जी अबव कोड के लिए। तो ये क्या कर रहा है, ये एक्सेप्ट कर रहा है दो कम्प्लेक्स नंबर को। ये देखें कम्प्लेक्स 1 ये है और कम्प्लेक्स C2 ये है। तो ये क्या कर रहा है, ये एक्सेप्ट कर रहा है दो कम्प्लेक्स नंबर को और इसके पैरामीटर्स हैं, ये देखें यहाँ पे सी ऐड, और क्या कर रहा है जी, इसको रिटर्न कर रहा है बैक रिजल्टेंट कम्प्लेक्स को, यानी कि इसको जो ऐड करने के बाद हमारे नंबर को और वैल्यू को स्क्रीन के ऊपर रिटर्न कर दिया जाएगा। तो ये जो तीसरी लाइन आपको नजर आ रही है इसका यहाँ पर ये राइट ऑप्शन होगा। ये इसका प्रूव है। ये देखें वो सिंटैक्स ऊपर लगाया हुआ है C add complex C1 C2। तो यहाँ पर देखो it accept two complex number as parameters and return back the resultant complex. तो यही ऑप्शन इन्होंने आपको यहाँ पर दिया हुआ था, it accept the complex return and parameters and return back to resultant the complex number. तो यहाँ पर ये ऑप्शन जो होगा राइट होगा। ये आपके फाइनल टर्म के एमसीक्यूज में बहुत दफ़ा पूछा जा चुका है। नेक्स्ट देखें जी, लास्ट क्वेश्चन है हमारा, correct syntax of prototype of the overload operator function is. आपने जो करेक्ट सिंटैक्स है ओवर टाइप का, प्रोटोटाइप का ओवरलोड ऑपरेटर फंक्शन का, वो आपने बताना है। तो इसमें क्या है, पहले रिटर्न टाइप है, फिर ऑपरेटर है, उसके बाद ऑपरेटर का सिंबल होता है। तो तीसरा ऑप्शन यहाँ पे राइट होगा। सबसे पहले हम रिटर्न टाइप लिखेंगे, फिर ऑपरेटर लिखेंगे, प्लस है माइनस है जो भी ऑपरेटर होगा, उसके बाद ऑपरेटर का जो सिंबल होगा वो आ जाएगा। ये भी गूगल से वेरीफाइड है। ये देखें रिटर्न टाइप, ऑपरेटर, उसके बाद आर्गूमेंट्स। तो ये हमारे पास होगा राइट ऑप्शन कंसिडर यहाँ पे किया जाएगा, ठीक है। तो ये आपका क्विज था जी, होपफुली आपको समझ आ चुकी होगी। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि आप इंशाल्लाह जब आप अपना क्विज सॉल्व करेंगे तो आप इस कॉन्सेप्ट को लाजमी याद रखेंगे। प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। इंशाअल्लाह ताला फाइनल टर्म की प्रिपरेशन आपको इसी चैनल पर मिलेगी। Thank you so much. अल्लाह हाफिज़।